गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारे हीरो युवान की सारी मेरिडियंस वापस आ चुकी होती है, जिस वजह से वो अपनी कड़ी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देता है और वहाँ पर होने वाले कंपटीशन में भाग भी ले लेता है, जहाँ उसने अपने सामने वाले पर्सन को काफी अच्छे से पीट उसे वहाँ हरा दिया था। अब यह देखकर सभी लोग वहाँ हैरान हो गए थे और युवान की जय जयकार करने लगे थे। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में सभी लोगों को युवान को ऐसा करते हुए देख काफी हैरान होते हुए देखते हैं, क्योंकि युवान तो पहले इतना ज्यादा पावरफुल पर्सन नहीं था, पर अचानक से ही वो इतना पावरफुल पर्सन कहाँ से हो गया? और हमने तो जहाँ तक सुना था उसके पास कोई भी मेरिडियंस नहीं है, तो फिर उसने आज ऐसा कैसे कर दिया? जिसके बाद वो सभी लोग युवान को वहाँ ग्रीट भी करने लगे थे। तभी अब वही युवान के पास आ उसे वहाँ कहती है कि तुमने तो यहाँ पर कमाल ही कर दिया, और पहले तुम मुझे ये बताओ तुमने अपनी स्किल्स को मुझसे छुपा कर क्यों रखा हुआ था? अब यह सुन युवान वहाँ मुस्कुराने लगता है, जो देखकर वो यंग प्रिंस वहाँ कहता है कि मुझे लगता है युवान यहाँ कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि हम सभी जानते हैं वो पहले इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन नहीं था। अब यह सुन उसके पास वाली एक गर्ल कहती है कि मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, वो जरूर यहाँ कुछ छुपा रहा है। पर इस पर वो यंग प्रिंस वहाँ कहता है कि कोई बात नहीं, क्योंकि मेरे लोग इसे यहाँ हरा ही देंगे। वहीं लिन युवान को काफी घूर घूर कर देख रहा होता है, क्योंकि उसे पता था कि युवान को आखिर यहाँ पर किस तरह से हराना है। इसी के साथ वो वहाँ कहता भी है कि युवान तुम बस यहाँ देखना, मैं तुम्हें यहाँ किस तरह से हराऊंगा। अब इस पर युवान भी वहाँ उन्हें देखने लगता है, जो देखकर युवान को वहाँ समझ आ जाता है कि जरूर यहाँ मेरे ऊपर कोई खतरा आने वाला है। इसी के साथ वे ही वहाँ युवान से कहने लगती है कि तुम बताओ मुझे, तुमने मुझे अपनी स्किल्स के बारे में पहले क्यों नहीं बताया? पर वैसे तुम्हारी कितनी सारी मेरिडियंस ओपन है। पर इस पर युवान अभी झूठ बोल देता है कि मेरी बस दो ही मेरिडियंस ओपन है। पर इस पर वेई को अभी भी उस पर शक हो रहा था, इसलिए वो वहाँ कह रही होती है कि तुमने इतनी जल्दी अपने दो मेरिडियंस को ओपन कैसे कर लिया? पर चलो कोई नहीं, मुझे उम्मीद है कि तुम यहाँ टॉप टेन डिसाइपल में से तो आ ही जाओगे। तभी अब वहाँ पर अनाउंसमेंट हो जाती है वेई और एक पर्सन के बीच में फाइट की। तभी अब हम वहाँ देखते हैं कि वेई काफी अच्छा परफॉर्म करते हुए अपने सामने वाले पर्सन को काफी आसानी से हरा देती है। इसके बाद हमें बाकी और भी सारे लोगों की फाइट को दिखाया जाता है, जहाँ सभी लोग अपने सामने वाले पर्सन को काफी अच्छे से संभालते हुए उस पर वहाँ अटैक पर अटैक कर उन्हें वहाँ हरा रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें भी इस कंपटीशन को किसी न किसी तरीके से जीतना ही था। जहाँ कुछ देर तक इसी तरह से फाइट चलने के बाद हम वहाँ दो गर्ल के बीच में भी फाइट होता हुआ देखते हैं, जहाँ उनमें से भी एक गर्ल अपने सामने वाली गर्ल को हरा देती है। अब यह देखकर वहाँ के आसपास के लोग उसे वहाँ चेयर करने लगते हैं। अब इसी तरह से वहाँ कुछ देर तक फाइट चलने के बाद लास्ट में हम लिन को एक पर्सन से फाइट करता हुआ देखते हैं, जहाँ उसके सामने वाले पर्सन ने अपनी सीक्रेट पावर को एक्टिवेट कर लिन पर अटैक करने को चला गया था। पर तभी हम वहाँ देखते हैं कि लिन तो इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि अपने बस एक ही अटैक से उस पर्सन को काफी बुरी तरह से घायल कर देता है। पर इतने से भी उसका मन नहीं भरा हुआ होता है तो वो उसी पर्सन के पास आगे बढ़ते हुए युवान को घूर घूर कर देखने लगता है और उसे डराने के लिए उस पर्सन पर और भी ज्यादा टॉर्चर करने लगता है, जैसे कि भला वो तो उस पर्सन को जान से ही मार डालेगा, जबकि ये बस हार और जीत का कंपटीशन हो रहा था। इसलिए ये देखकर कि लिन तो उसे यहाँ जान से ही मार डालेगा, वो होस्ट करने वाले एल्डर भी उसे वहाँ रोक रहे होते हैं, पर लिन तो वहाँ रुकता ही नहीं और उसे वहाँ टॉर्चर पर टॉर्चर किए जा रहा होता है। अब यह देखकर युवान को तो वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि लिन भला यहाँ इस पर्सन के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। उसके बाद लिन उस पर्सन को सीधा युवान के पास ही फेंक देता है, पर युवान उसे पकड़ वहाँ संभाल लेता है और लिन को देखते हुए सोच रहा होता है कि ऐसा लगता है लिन ने तो अपने फोर मेरिडियंस को ओपन कर लिया है। तभी अब वो होस्ट करने वाले एल्डर वहाँ कहते हैं कि तुम में से जितने भी लोग पास हुए हैं वो सभी अब सेकेंड राउंड में जाते हैं, इसलिए अब यहाँ सेकेंड राउंड स्टार्ट होता है, जहाँ हम सबसे पहले वेई को देखते हैं जो अपनी स्पीड पावर की मदद से अपने सामने वाले पर्सन से काफी आसानी से बच रही होती है और सही मौका देखते हुए उसके ऊपर अटैक भी कर रही होती है। जहाँ इसी तरह से वेई ने उस पर्सन को वहाँ हरा दिया था। और तभी अब हम लिन को देखते हैं जो अपने सामने वाले पर्सन को ऐसे पीट रहा होता है कि जैसे कि वो तो वहाँ अपने सामने वाले पर्सन को जान से ही मार डालेगा, पर उसकी फाइट को देख हमें साफ पता चल रहा होता है कि लिन कितने ज्यादा पावरफुल पर्सन है। तभी इसी बीच हम यंग प्रिंस को देखते हैं जो अपने एक पर्सन को अपने पास बुला उससे वहाँ कह रहा होता है कि तुम्हें पता है ना तुम्हें यहाँ क्या करना है, तुम्हें युवान को यहाँ बिल्कुल भी जिंदा नहीं छोड़ना है, वरना मैं तुम्हारा क्या हाल करूंगा तुम जानते ही हो। अब इस पर वो पर्सन वहाँ डरते डरते इसके लिए मान ही जाता है। तभी अब उसके और युवान के बीच में फाइट स्टार्ट हो जाती है, जहाँ वो पर्सन युवान को देखते ही अपनी पावर को एक्टिवेट कर काफी तेजी के साथ युवान पर अटैक करने को आगे बढ़ जाता है, पर युवान भी अपनी लाइटनिंग स्पीड पावर का यूज कर उसके सामने से ही गायब हो जाता है। अब यह देख कर लिन तो वहाँ एकदम से हैरान हो जाता है। तभी इधर युवान अपनी टेक्निक का यूज कर उस पर्सन पर वहाँ अटैक कर देता है, जिसके बाद वो उस पर काफी बुरी तरह से अटैक कर उसे यहाँ से दूर फेंक देता है और अचानक से उसके पीछे आ अपने हाथ के ड्रैगन पंजों से सीधा उसके सिर पर अटैक करने को आगे बढ़ जाता है। अब यह देख सभी के सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, साथ ही उस पर्सन के तो वहाँ डर के मारे पसीने छूटने लगते हैं। पर तभी हम वहाँ देखते हैं कि युवान उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं करता है, बल्कि वो तो वहाँ अपने अटैक को रोक लेता है। जिसके बाद हम वहाँ युवान के पीछे उसके हॉली ड्रैगन को देखते हैं। तभी अब युवान उस पर्सन से वहाँ कहता है, क्या तुम अब अपनी हार मानते हो या फिर मुझसे तुम थोड़ा और फाइट करना चाहोगे? जिस पर वो पर्सन वहाँ कहता है कि मैं अपनी हार मानता हूँ। अब यह देख कर तो वहाँ के सभी के सभी लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं, क्योंकि युवान ने तो यहाँ उस पर अटैक करते करते ही छोड़ दिया था। इधर यह देख वो जनरल भी काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं कि फाइट करना तो कोई इससे सीखे। तभी यह देख वेई भी वहाँ काफी ज्यादा खुश होती है, पर यह देख कर उस यंग प्रिंस को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, इसलिए वो यंग प्रिंस सीधा वहाँ से युवान को मौत की ही धमकी देने लगता है।
अब यह देखकर युवान वहाँ मुस्कुराते हुए अपने मन में कहता है, अच्छा तो ऐसी बात है। तभी अब वो होस्ट एल्डर वहाँ थर्ड राउंड की अनाउंसमेंट कर देते हैं कि जितने भी पर्सन ने सेकंड राउंड को जीता है वो सभी थर्ड राउंड में आते हैं और इसमें सबसे पहले फाइट युवान और लिन के बीच में होगी। अब यह सुन युवान वहाँ थोड़ा हैरान हो जाता है कि मैंने तो अभी अभी जस्ट फाइट की है, पर फिर भी सबसे पहले मुझे ही क्यों बुलाया जा रहा है। दरअसल यहाँ पर यंग प्रिंस ने उस होस्ट करने वाले एल्डर को इशारा कर दिया था कि वो सबसे पहले यहाँ युवान और लिन की ही फाइट करवाए। तभी इधर वो यंग प्रिंस लिन से कह रहा होता है कि मैं जानता हूँ तुम यहाँ उसे हरा सकते हो, इसलिए तुम उसे सबक सिखाना मत भूलना। अब यह सुन वो सभी लोग वहाँ आपस में बात करने लगते हैं कि लिन तो यहाँ सच में काफी ज्यादा पावरफुल पर्सन है, इसलिए उससे सीधा फाइट युवान की क्यों कराई जा रही है। इधर यह देख वो जनरल भी वहाँ परेशान थे, इसलिए वो वहाँ अपने बगल वाले एल्डर से कहते भी हैं कि मुझे नहीं लगता कि ये सही हो रहा है। इस पर वो एल्डर वहाँ कहता है, मुझे तो सब सही ही लग रहा है, तुम्हें भला इसमें क्या गलत लग रहा है। दरअसल वो एल्डर उस यंग प्रिंस के ही साइड था। तभी अब बैटल ग्राउंड में युवान के सामने लिन आ जाता है और युवान को देखते हुए उससे वहाँ कहता है कि बच्चे आज तुम मुझसे बच नहीं पाओगे, आज मैं तुम्हें काफी अच्छे से सबक सिखाऊंगा। पर यह सब देख वेई को वहाँ कुछ गलत लग रहा होता है, इसलिए वो वहाँ तुरंत ही आगे बढ़ते हुए युवान को वापस आ जाने को कहती है कि ये लोग कुछ गलत करने वाले हैं, इसलिए तुम वापस आ जाओ। पर इस पर वो होस्ट करने वाले एल्डर उसे वहाँ डांटते हुए कहते हैं कि लड़की तुम्हें यहाँ पता नहीं है, हो रहे फाइट के बीच में तुम्हें कुछ भी नहीं बोलना चाहिए, इसलिए तुम तुरंत ही यहाँ से पीछे हटो। पर इस पर युवान वेई को वहाँ शांत होने को कहता है कि मैं इसे संभाल सकता हूँ, तुम यहाँ मेरी फिक्र मत करो। पर फिर भी वेई वहाँ उसके लिए काफी ज्यादा परेशान होती है। तभी इधर युवान लिन से कहता है, तुम्हारा यहाँ बकवास करना बंद हो गया हो तो क्यों ना अब हम यहाँ फाइट स्टार्ट करें। अब इतना कहते ही उन दोनों के बीच में काफी कमाल की फाइट स्टार्ट हो जाती है, जहाँ वो दोनों ही एक दूसरे के अटैक को ब्लॉक कर एक दूसरे के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं, कभी हाथों से तो कभी पैरों से। अब यह देखकर तो वो यंग प्रिंस भी वहाँ परेशान हो जाता है कि ये तो यहाँ लिन के सारे अटैक को काफी आसानी से ब्लॉक कर रहा है, पर युवान यहाँ इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग कब से हो गया। जहाँ इस बात की सभी लोगों को भी काफी हैरानी थी कि युवान यहाँ लिन के सभी अटैक को काफी आसानी से संभाल रहा है, इसलिए अब लिन भी वहाँ गुस्साते हुए अपने अंदर से काफी ज्यादा एनर्जी को रिलीज कर देता है और काफी तेजी से युवान के सीधा पीछे ही आ उस पर वहाँ अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है। पर हमारा हीरो युवान भी कुछ कम नहीं था, क्योंकि वो वहाँ उसके अटैक से काफी आसानी से बच रहा होता है और अपनी लाइटनिंग स्पीड पावर का यूज कर तुरंत ही उसके पास से गायब हो जाता है। इसके साथ ही हमें यहाँ दिखाया जाता है कि इस टेक्निक की प्रैक्टिस याओ याओ ने ही युवान को कराई थी, जहाँ उसने काफी अच्छे से इस टेक्निक को युवान को सिखाया था। इसलिए इधर युवान लिन के अटैक से काफी आसानी से बच रहा होता है, जिससे तो अब लिन भी वहाँ परेशान हो चुका होता है, पर फिर भी वो वहाँ उसे मारने के लिए उसके आगे पीछे घूम रहा होता है। पर हमारा हीरो युवान तो उसे कुछ देर तक इसी तरह से काफी ज्यादा परेशान करता है, पर यह देखकर अब लिन को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ गया होता है, इसलिए वो वहाँ अपनी किसी और टेक्निक का यूज कर जमीन पर इतनी जोर से मारता है कि युवान को अब वहाँ रुकना ही पड़ जाता है। जिस मौके का फायदा उठाते हुए लिन तुरंत ही उस युवान पर वहाँ अटैक कर उसे यहाँ से दूर कर देता है। अब यह देख कर वही तो वहाँ एकदम से डर जाती है। तभी इधर लिन वहाँ कहता है कि अभी तो मैंने अपनी पूरी पावर का यूज भी नहीं किया है, पर अब तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है कि तुम अब यहाँ अपनी हार मान लोगे। पर इस पर तो युवान वहाँ अपनी एक और टेक्निक का यूज कर सीधा लिन पर अटैक करने को यहाँ से आगे बढ़ जाता है। जहाँ यह देख कर लिन तो वहाँ अपने चारों तरफ एक शील्ड बना लेता है और युवान के अटैक से वहाँ बच जाता है, जिसके बाद वो वहाँ अपनी एक एनर्जी पिल की मदद से काफी सारे अटैक को बाहर निकाल सीधा युवान के ऊपर अटैक पर अटैक करवाने लग जाता है। पर हमारा हीरो युवान तो उन सभी अटैक से वहाँ काफी आसानी से बच रहा होता है। पर इसी बात का फायदा उठाते हुए लिन वहाँ अपने पंच से भी युवान पर अटैक पर अटैक किए जा रहा होता है। पर फिर भी युवान वहाँ खुद को किसी तरह से संभालते हुए उसके अटैक से बच रहा होता है। पर लिन तो अब भी उस पर अपनी एनर्जी बॉल के अंदर से अटैक पर अटैक किए जा रहा होता है। इसलिए यह देखकर वो यंग प्रिंस वहाँ खुश होते हुए कहता है कि अब युवान यहाँ जरूर ही हार जाएगा, क्योंकि वो यहाँ एक साथ दोनों ही अटैक को नहीं संभाल सकता है, क्योंकि एनर्जी बॉल के अटैक के साथ साथ लिन भी उस पर वहाँ अटैक पर अटैक किए जा रहा है, इसलिए वो वहाँ अकेले ही दोनों ही अटैक को क्या ही संभाल पाएगा। इस पर उस यंग मास्टर के पास वाली गर्ल भी कहती है कि हाँ मास्टर, आपने बिल्कुल सही कहा। इधर लिन अभी भी उस एनर्जी बॉल के अटैक से किसी तरह से बच रहा होता है, साथ ही लिन के भी अटैक को वहाँ काफी अच्छी तरह से संभाल रहा होता है। अब इसी तरह से उन दोनों में काफी देर तक फाइट होने के बाद लिन वहाँ काफी गुस्साते हुए अपनी पावर को एक्टिवेट करते हुए कहता है, अब तो तुम्हारा काम खत्म ही समझो। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपने हाथों में किसी तरह की पावर को लिए सीधा युवान के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ जाता है। पर यह देखकर वो सभी लोग वहाँ काफी ज्यादा डरे हुए थे कि अब युवान का यहाँ क्या होगा। पर तभी अचानक से हम वहाँ देखते हैं कि युवान के अंदर के मेरिडियंस के अंदर किसी तरह की पावर एनर्जी जनरेट होने लगती है, जिस वजह से युवान के अंदर से काफी ज्यादा एनर्जी बाहर रिलीज हो रही होती है। और वो भी वहाँ अपने पंच का यूज करते हुए लिन के पंच पर अटैक कर उसे वहाँ ब्लॉक कर देता है, जिस वजह से वहाँ काफी जोरों से धमाका हो जाता है और वो दोनों के दोनों यहाँ से पीछे की ओर आ जाते हैं, क्योंकि अब युवान ने उसके अटैक को वहाँ रोक लिया था। इसलिए यह देखकर सभी लोग वहाँ काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं। पर अब लिन फिर से अपनी एनर्जी बॉल के अंदर से काफी सारे अटैक को बाहर निकाल युवान के ऊपर लॉन्च कर देता है। पर मानो युवान को तो उन सारे अटैक से कोई मतलब ही नहीं था, वो तो सीधा लिन के पास आ उस पर वहाँ अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है, जहाँ फिर से दोनों के बीच में काफी कमाल की फाइट स्टार्ट हो जाती है। दोनों ही एक दूसरे के अटैक को वहाँ ब्लॉक करते हुए एक दूसरे पर अटैक पर अटैक किए जा रहे होते हैं। पर तभी इतने में ही युवान वहाँ लिन का पैर ही पकड़ लेता है और उसे जोरों से गोल गोल घुमाते हुए यहाँ से दूर फेंक देता है, जिस वजह से अब लिन को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ गया था। इसलिए वो वहाँ अपनी पावर को और भी ज्यादा बढ़ाते हुए वहाँ एक जोरदार सा अटैक कर देता है। पर युवान तो वहाँ उस अटैक से बचते हुए सीधा हवा में जा अपनी न्यू टाइगर स्किल के साथ सीधा लिन के ऊपर अटैक कर देता है। पर लिन ने तो अपने चारों तरफ शील्ड बना लिया था, इसलिए उसे इस अटैक से वहाँ कुछ भी नहीं होता है, जो देखकर युवान वहाँ फिर से अपने पास काफी सारी एनर्जी को इकट्ठा करते हुए सीधा अपनी होली ड्रैगन के साथ उसके ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ जाता है। अब यह देखकर लिन तो वहाँ काफी ज्यादा डर गया था, इसलिए वो वहाँ तुरंत ही फिर से अपने चारों तरफ शील्ड बना युवान के अटैक से वहाँ बचने की कोशिश कर रहा होता है, पर युवान तो वहाँ उस पर काफी जोरदार सा अटैक लॉन्च कर देता है, जिस वजह से हम वहाँ देखते हैं कि कुछ ही देर बाद लिन का शील्ड वहाँ टूट जाता है और वो अटैक सीधा लिन को ही लग जाता है, जिसके बाद हम वहाँ देखते हैं कि वो तो वहाँ काफी बुरी तरह से घायल हो गया होता है और इस मैच को युवान से हार चुका था, इसलिए सभी लोग युवान के लिए काफी ज्यादा खुश हो रहे होते हैं। मानो अब युवान उन सभी के लिए हीरो बन चुका था। इधर यह देखकर उस एल्डर को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, क्योंकि वो भी यहाँ प्रिंस के ही साइड था। पर यह देख वो जनरल वाले एल्डर वहाँ काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं और उस होस्ट करने वाले एल्डर से कहते हैं कि आप यहाँ इस मैच के रिजल्ट अनाउंस कर दे। पर वो होस्ट करने वाला एल्डर भी वहाँ काफी ज्यादा हैरान था। तभी युवान वहाँ उसे घूर कर देखने लगता है, जिस कारण से उस होस्ट करने वाले एल्डर को वहाँ इस मैच को किसने जीता है ये बताना ही पड़ता है। तभी वो वहाँ युवान का नाम ले लेते हैं कि इसकी इस मैच को यहाँ युवान ने जीता है। अब यह देखकर वे ही वहाँ काफी ज्यादा खुश हो जाती है और सभी लोग भी काफी ज्यादा खुश थे। पर यह देखकर उस यंग प्रिंस को वहाँ काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है कि मैं तो तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, आज नहीं तो कल तुम्हें सबक सिखा करके ही रहूंगा। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.